हिमाजल गौस एवा समीती की बैठे का आयूजन शिव मंदिर परिशर में किया गया जिसकी अध्यक्स था समीती की अध्यक्स रसिल सिंग मनकोटिया ने की उन्होंने कहा कि पिछले कुछ वर्षों से परदेश सिरकार ने लावारिस गाये को बचाने के लिए कोई कारगार प्रवन नहीं किया है किसी प्रकार की सुबिधा गौशालाओं को नहीं दी गई है सरकार की तरफ से कोई सहायता गौशालाओं को नहीं मिली है ग्राम पंचायतों ने भी गौशाला अपने सतर पर शुरू की है फुले में गौधन को छोड़ने वालों पर सरकार ने अभी तक कोई प्रतिवन नहीं लगाया बैटिक में स्मिती के ओम प्रकास शर्मा सत्य पाल पत्याल भूमी देव सास्त्री केशिफ शर्मा सहित अन्य सदस्यों ने भाग लिया अज हजारों की संख्या में दो धन सर्गों पे है यहां तक की मानने हाई कोट का नर्ड़ने भी इस प्रदेश सरकार में लागू नहीं किया आज किसी भी पिंचाईत में फरकार की दब से कोई गोशारा ने खोली गई जिससे किसाना का फसना को नुक्सान हो रहा है मुझे इस बात का दुख है कि आज तक की सरकार ने किसी भी गोशारा के लिए जिनी उपलवज नहीं कुराई जो कि एक चिंता का विशे है इसलिए आज इस ये गोशारा की जो है इस प्रदेश सरकार की जो नलाइकिया है उसको हम उजादर कर रहे हैं और इसका खाम्याजया आने वाले जनाबों है इस प्रदेश सरकार को बहुतना बढ़ेगा जिन्हों ने इस पशुधन को इस गोवमादा को सरकारों के द्खेरने में कोई कसर नहीं जोनी है इसकी सरकार के हम भरसक नंदा करते हैं गोशाला कमिटी ने कई बार इस प्रदेश सरकार को बहुतने किया है कि जिन गोशालों के पास भूभी नहीं है उन्हें सरकारी भूभी दी जाए लेकिन आज तक सरकार ने इसके पर कोई चंता नहीं की, कोई अमल नहीं किया इससे उलिट अपने पूरो बिजाईकों को और परस्वान बिजाईकों को जो पटे पर जमीन देने का नर्ने लिया है उसका मिरूभ करते है मैं अपनी और सीए कहूंगा कि आज तक सरकार ने किसी भी गोशाला के लिए पूरे प्रदेश में ना कोई अच्छा कारिया किया, ना ही किसी को एड़ दी, ना घास के बारे में और ना ही मैं समझता हूँ कि किसी को भूम्य अलाउट की हो हमारी प्रवानी गोशाला जो दस बारा साथ से चाल रही है उनके लिए जमीन के आज तक कागजात हैं, वो शेमला में पड़े हैं और आज तक वो कागजात जो नहीं नकाले हैं और ना ही वो जो गोशाला हैं प्रव पर चल रही हैं लेकिन जो भूम्य है वो किसी को अलाउट की है सरकार कहते हैं कि हमने परचाइटों को जमीन दे दी हैं लेकिन बहां यदि जमीन दे दी गए यह तो गोशाला क्यों नहीं खुली इसका मतलब यह सरकार की नलाइकी हैं हम पूप और जोर से उसका बरोत करते हैं आज गव की इतनी दुरदर्स है कि लोग जब खेपतों में जाते हैं उसको डंडे मारते हैं और जंगलों में जाते हैं तो जंगलों को लोगों ने अतिकरम्न कर रखा है तो मैं परेष्टी विवाग से चाहता हूँ कि इसके उपर संग्यान में लिये जाए इस चीज को कि लोग इसको जो इंक्रूजमेंट करकी है जंगलों में इसको तोड़ा जाए और इसके उपर सक्ती-सक्ती कारवाई हो ताकि हमारी पसों जंगलों में चर सके अज पसों को चरनके के लिए न तो जंगलों यह पूचा जाए और विवाग इसको शंग्यान में ले तो मैं पूच्टना चाहता हूँ कि बंड की जो परिवासा क्या है आज जंगलों मेदान बन चुके हैं इन मेदानों को तोड़ा जाए और जंगली पसों के लिए और जो हमारी गोव माता है उनके लिए इनको छोड़ा जाए ताकि ये बहांपर अपना पेट भर सके हैं मैं इतने कहना चाहता हूँ ये बन विवाग अपने नीद को तोड़े और इसके पर सिंग्यान में लिया जाए जो लोग ने इंक्रोजमेंट करकी है उनके उपर चलान बनाए जाए और उनकी टीयार काड़ जाए पहले ही गोव माता अंदर बिदर घुम रही है चुड़ाओं पर रोड़ों पर हर जगा गोव माता की बहुत बुरी हालत है इस युग में गोव माता के साथ जो अन्याए हो वो किसी भी युग में नहीं हुआ है गोव हमारी माता है और उसकी हमें पूजा करने चाहिए और पूजा करेंगे तो ही हमारा कल्यान होता है